नमस्कार साथियों आज फिर मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube चैनल Business Deals पर यहाँ पर मैं आपके लिए लागता रहता हूँ बहुत ही trending business idea, sales strategies, case studies और बहुत सारी sales grow करने के techniques तो मैं आज फिर हाजिर हूँ एक कमाल के business idea के साथ में जिसमें कि आप मात्र 10,000 रुपए investment के साथ अपना product launch कर सकते हैं बहुत ही कम दामों में तो दोस्तों इसमें आपको main raw material जीए होगा वो एक raw material है और छोटी सी एक machine है और आपको शुरू करना है street food का business जी हाँ दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूँ flavored popcorn बनाने के बारे में popcorn आज बहुत ही ज़्यदा प्रचलित है चाहे बुड़े हो या बच्चे हो हर कोई बड़े चाव सिखाता है और अगर उसमें flavor का जायका आ जाता है तो वह कमाल ही हो जाता है क्योंकि आज के date में कोई भी बड़ी company popcorn नहीं बना रही है चाहे वह snacks बहुत तरीके के और बना रही है नमकीन वगएरा लेकिन पॉपकॉर्ण के business में अभी बड़ी बड़ी कंपनिया नहीं आई है तो आपको competition भी कम होगा क्योंकि आपको street पर अगर बेचना है और flavor दे रहे तो कमाल की sale होगी तो आई यह देख लेते हैं कि कौन सी machine यूज होगी आपको flavored popcorn बनाने में उसके बाद मैं आपको license अगरा के भी जादकारी दूँगा तो दोस्तो यह रही machine आपकी screen पर जिसमें कि आप देख पा रहे होंगे यह आपका corn है इसको आम बोलचाल की भासा में मक्का बोलते हैं इसी से आपका popcorn बनाया जाता है इसको आपको डालना है आपने cattle में आप जो देख पा रहे होंगे stainless steel 304 का यह cattle है इस cattle में heating elements लगे electric दो तरीके machine होती है दोनों में थोड़ा सा difference होता है rate का और उसके लिए आप company में जो number दिया गया है वहां से संपर्क कर सकते हैं आपको description में मिल जाएगा और screen पर भी नजर आएगा अभी जो SK engineers बरेली में यह company है आप देख पा रहे होंगे कि process जो होता है इसके अंदर जो बराबर पूरे cattle में mix होता रहे है जिससे कि वो एक समान रूप से पके और आपका popcorn बहुत ही अच्छा बने दूसरा आप इसका use कर सकते हैं कि अगर कुछ flavor या butter या कुछ ऐसी चीज mix करना चाहते हैं तो वो भी इसमें mix कर देंगे जिससे आपका product बहुत ही tasty बन करके तयार होगा और अगर आपको flavors वगेरा का knowledge है थोड़ा तो क्या होगा कि आप और ऐसे बहुत सारे product हैं जिनको complete कर पाएंगे क्योंकि क्या होता है आजकल जो taste हमें मन को भाज आता है हम जरूर वहां पर जाने कोसिस करते हैं आप customer building के लिए आपका बहुत ही अच्छा होगा कि अगर कई सारे flavors में popcorn दें इसके लिए आप packing छोड़ी चोड़ी packs भी बना सकते हैं जैसे कि आपका आता है जो cup sealing machine आती है उस machine से डाल के वैसे बना सकते हैं या तो आप generally ऐसे packets में बेच सकते हैं अपनी machine के पास से अब देख पा रहे होगे कि कैसे आपका popcorn बनकर के तयार हो अगर बात करें दोस्तों इसमें मुनाफ़ की तो आपका investment बहुत ही कम है मुनाफ़ा इसमें बहुत अच्छा है इसमें आगर आप खुद से sale करते हैं किसी restaurant बगएरा में sale ना करके आप अगर street पे अपना खुद से sale करते हैं तो आप 10 से 15% आराम से मुनाफ़ा कमा लेते है क्योंकि इसमें अगर आपके सारे खर्चे निकाले जाएं तो मेरे इसाब से कोई major खर्चा नहीं आता है इसमें जो आपका main raw material है आपका corn यानि की मक्का वही आपका बस main raw material है उसके अलावा आप एक बार machine में invest कर देंगे तो आपको invest नहीं करना पड़ेगा इसमें जो butter य है कि जो मैंने आपको मुनाफ़ा बताया वो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग ratio हो सकता है लेकिन मैंने यहाँ पर आपको कम से कम इतना मुनाफ़ा बताया है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को subscribe करिएगा वीडियो को like करिएगा आगे आप अन यानि की थोड़े बड़े पैमाने पर करते हैं तो आपको क्या-क्या चीजों का ध्यान रखना होगा वीडियो को अन तक जरूर देखिएगा क्योंकि मैंने जो सारी strategy वताई हैं वो आपके लिए काफी फायदे मन्द हैं तो यहाँ पर जैसे अगर आप थोड़ा skill up करेंग आप start करते हैं तो अभी क्या है जैसा कि अभी weather है अभी जैसा pandemic की वाज़े से महौल है तो आप उसमें थोड़ा सा struggle भले जीलना पड़े लेकिन अभी काफी हद तक market open हो गई है और इसको बच्चे हो या बुड़े बड़े चाव से खाते हैं तो यह कहीं न कहीं आपका घा process समझ लिया कि कैसे आपका popcorn बनेगा और इसमें क्या-क्या flavor आड़ कर सकते हैं flavor के लिए आप बहुत सारे वीडियो यह वहाँ पर जा सकते हैं या आपको जो flavor आपको खुद को पसंद आते हैं creativity है आपके कुछ जहन में है ऐसा कुछ करने का तो आप वो भी add कर सकते हैं जैस हम यहाँ पर count किया है क्योंकि अलग-अलग जगह पर profit उसके इसाफ से vary कर सकते हैं आपका जो raw material है वो main corn है आपका मक्का है वो आपको हर जगह पर rural areas में थोड़ा सस्ता मिल जाएगा आपको easily और काफी सहत के इसाफ से भी काफी फायदे मंद होता है popcorn आपको कहीं भी नुक आपको अगर GST license ले लेते हैं यह दोनों ही आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होंगे अगर आप इसको scale up करना चाहते हैं जैसे कि आप packing वेरा करना चाहते हैं तो उसके लिए आप अगर starting में आप का packing जो होती है sealing होती है वो कर सकते हैं या आप अगर थोड़ा और लेवल पर भी कर सकते हैं क्योंकि यह घाटे का सौधा किसी भी कीमत पर नहीं है तो दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे एक नए बिजनस आडिया के साथ में एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए धन्यवाद जहिंद